जय हिंद, जय Bharat and welcome to study capital. आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है बच्चों study capital में। तो मैं संस्कार शुक्ला एक बार फिर से तुम सबके सामने हाजिर हो चुका हूं एक और बड़ी समस्या का समाधान लेके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात मैं पहले ही बोल देता हूं, अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप नहीं देख सकते, आपको बीच में ही वीडियो खत्म कर देनी है तो आप अभी छोड़ के चले जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। एक चीज मैं प्रॉमिस करता हूं, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो दो बातें एकदम कंफर्म है, चाहे आप मैथ्स से बहुत अच्छे स्टूडेंट हो और चाहे तुम्हारी मैथ्स दोनों में कम, कमजोर हो, दोनों ही बच्चों को बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। अगर आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हो मैथ्स में तो तुम कैसे मैथ्स में सौ परसेंट स्कोर कर सकते हो, आपको इस वीडियो से पक्का पता लग जाएगा। और अब मान लो आप थोड़े कमजोर स्टूडेंट हो तो आप मैथ्स को कैसे टैकल कर सकते हो कि भैया मैथ्स को आप लोग ना इतना बड़ा हवा मत बनाओ, ठीक है। इस वीडियो में बहुत शांति से अपन देखेंगे मैथ्स का कैसे खेला खत्म करना है, ठीक। और हाँ, तुम्हारे डेट भी आ चुके हैं CUET के, ठीक है। तेरह तारीख को तुम लोगों का जनरल टेस्ट का पेपर है। तो चलो पहले इस वीडियो को देख लेते हैं, फिर बाकी बातें बाद में करेंगे। मैथ्स का मायाजाल अट्ठाईस फरवरी को तुम लोगों को कहा था, अट्ठाईस फरवरी को स्टार्ट मैंने कर दिया है, ठीक है। अब देखो तुम्हारे मैथ्स का सिलेबस है, ठीक है, तुम्हारे मैथ्स का सिलेबस है, ये ऑफिशियल सिलेबस ही मैंने उठाया है। एक बार विश्वास दिलाने के लिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये रहा आप लोगों का ऑफिशियल सिलेबस, ठीक है, तुम्हारे मैथ्स का ऑफिशियल सिलेबस है, यहीं से मैंने आप लोगों का मैथ्स का सिलेबस उठाया है, ठीक है। तो देखो तुम लोग अपने मैथ्स के सिलेबस में क्या क्या आ रहा है, एक बार यहीं से देख लो। क्लॉक आ रहा है, कैलेंडर आ रहा है, एवरेज आ रहा है, प्रॉब्लम ऑन एजेस आ रहा है, LCM, HCF, profit loss, compound interest, partnership, ratio proportion, pipe and cistern, फलाना ठिकाना, बहुत कुछ आ रहा है, ठीक है, कुल मिला के। तो ये तुम्हारे मैथ्स का सिलेबस है पूरा का पूरा, बहुत सारे टॉपिक आने वाले हैं, ठीक है, ये तुम्हारा मैथ्स का सिलेबस है। अब देखो तेरह दिन में इतने ज्यादा मैथ्स का सिलेबस हो नहीं सकता, बात एकदम कंफर्म है भैया, ठीक है। और कुछ बच्चों की तैयारी इतनी अच्छी भी नहीं है और कुछ बच्चों की मैथ्स बहुत स्ट्रांग है। अब दोनों देखो, दोनों को क्या चीजें गलती नहीं करनी जैसे पेपर के दिन अपना काम ना बिगड़ जाए, ठीक है। मैथ्स मायाजाल की स्ट्रेटजी देख लो। सबसे पहले तुम लोगों को पीवाईक्यू एनालिसिस कर लेना है। पीवाईक्यू एनालिसिस बहुत लोगों ने नहीं किया है, मेरे को मालूम है, मैं नहीं तुम लोगों को करके बत-, करके लाया हूं, मैं बताता हूं उसके बारे में। उससे बताने से पहले मैं दो चीजों के यहाँ पहले बात कर लेता हूं मैं, ठीक है। पेपर अटेम्प्ट की मेंटेलिटी के ऊपर बात कर लेता हूं मैं, और दूसरा आपके, आ, मैं उसके ऊपर बात कर लेता हूं जो बच्चे अलग अलग बच्चे हैं। देखो सब बच्चों की कुछ कुछ बच्चों की मैथ्स बहुत स्ट्रांग होती है, उनके लिए भी इस वीडियो में मैं बताऊंगा क्या चीज़ आपको ध्यान रखनी है। कुछ बच्चों की मैथ्स की मतलब मैथ्स इतनी अच्छी नहीं होती है, उनको भी बताऊंगा मैं। जिन बच्चों की मैथ्स अच्छी नहीं है ना, आप लोग इन चीज़ों को फॉलो करो, आप भी दस क्वेश्चन आएंगे तो आठ क्वेश्चन आप भी बना के आओगे, गारंटी इस बात की है, ठीक है। पहले आप लोग पीवाईक्यू एनालिसिस कर लो, ठीक है, पीवाईक्यू एनालिसिस कर लो, उसके बाद अपन के पेपर अटेम्प्ट। पीवाईक्यू एनालिसिस करने का टाइम नहीं है, वो मैंने करके रख दिया है। पेपर अटेम्प्ट में देखो, एक होता है फर्स्ट मैथ्स, एक होता है लास्ट मैथ्स। इसका मतलब क्या है, जिन लोगों की मैथ्स बहुत अच्छी है ना, आप लोग एक काम करो, जब आप पेपर लगाओगे आप लोग मैथ्स के क्वेश्चन पहले ही सॉल्व कर लो। अगर आपकी मैथ्स बहुत अच्छी है, आपको कॉन्फिडेंस है, तो आप लोग एक काम करो, मैथ्स पहले ही सॉल्व कर लो आप लोग। जिन बच्चों की मैथ्स अच्छी नहीं है, तुम लोग पहले क्वेश्चन मत लगाना मैथ के, पहले क्वेश्चन मत लगाना, तुम लोग सबसे ज्यादा लास्ट में मैथ्स को करना, पहले मत करना मैथ्स को, क्योंकि दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो जिनकी मैथ्स अच्छी नहीं है वो लोग मैथ्स के क्वेश्चन लास्ट में करेंगे, जिनकी मैथ्स अच्छी है वो लोग मैथ्स के क्वेश्चन पहले कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब हम लोग पेपर लगाने जाते हैं ना, और शुरुआत में हमसे एक दो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, हमारा टाइम चला जाता है। मान लो मैंने पांच मिनट लगा दिए और मेरा आंसर भी नहीं आया, ऑप्शन में था thirty four, thirty nine, thirty eight और मेरा आंसर आया है दो लाख पच्चीस हजार, है ना, तो वहीं डिमोटिवेट हो जाऊंगा यार, आसपास भी नहीं है। तो क्या करना, मैथ्स को सबसे लास्ट में लगाना, तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस नहीं वो होगा, ठीक है। दूसरी बात, जो बच्चे मैथ्स को एकदम स्टार्टिंग में लगाने वाले हैं, तुम लोगों को ध्यान रखना है कि मैथ्स के प्यार में इतना मत खो जाना कि दो घंटा मैथ्स में ही बिता दो, ठीक है। मैथ्स को एक लिमिटेड टाइम में ही लगाना कि तुमको बारह क्वेश्चन अगर आए हैं तो भैया मैक्सिमम दो घंटे का पेपर है तो चालीस मिनट में ही निपटाने हैं। बाकी जो बच्चों की मैथ्स अच्छी नहीं, मैंने तुम लोगों को पहले ही बताया, तुम लोगों को मैथ्स लास्ट में करनी है। तो तुम्हारे लिए जब जितना टाइम बचेगा तुम उतना टाइम मैथ्स को दोगे, बाकी तुम पहले पैनिक नहीं करोगे, तुम पहले ही बहुत अच्छा पेपर अपने कर लिए होगे, ठीक है, जिसमें जीके जीएस लैंग्वेज और तुम रीजनिंग में एकदम बढ़िया अच्छा खासा तोड़फोड़ मचा चुके होगे। अब एक होता है प्री प्लान्ड माइंडसेट, जैसे ना जब मैं जंग में जाता हूँ तो मेरे को पता होगा भैया ये चीजें मुझे करनी है, ऐसा नहीं वहाँ जाके देखेंगे जो होगा। तो प्री प्लान माइंडसेट क्या होता है, मैं पेपर में जाऊँगा, मैं पहले से मैं श्योर करके रखा हुआ कि भैया मेरी मैथ्स अच्छी नहीं तो मैथ्स मैं लास्ट में लगाऊँगा, इसको मैंने पहले से श्योर करके रखा हुआ है। जिनकी मैथ्स अच्छी है उनको भी एकदम पहले से श्योर है कि भैया मैं मैथ्स पहले जाकर लगाने वाला हूँ, मेरे को मतलब मैथ्स मेरी सही है। तो इसे कहते हैं प्री प्लान माइंडसेट। और लास्ट में अपन के प्रैक्टिस पेपर की बात अभी बाद में करते हैं। अब देखो पीवाईक्यू एनालिसिस का मैं क्या मतलब बता रहा था। ये आपके पूरे मैथ्स का सिलेबस है और भैया ये इतना भयंकर सिलेबस है कि लिटरली मैं कह सकता हूँ कि ये पूरा एसएससी का सिलेबस इन्होंने पकड़ा दिया नालायकों ने, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग थोड़ा सा पीवाईक्यू एनालिसिस करोगे ना, जो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, मैंने तुम लोगों को पेपर टेलीग्राम में ऑलरेडी शेयर कर दिए हैं। ये बीएलएलबी का 2023 का पेपर है, ये देखो तुम लोगों के सामने पूरा ओरिजिनल पेपर है, ठीक है। इसमें मैंने तुम लोगों को यहाँ पे आंसर टिक करके, मैंने आंसर भी इसमें टिक कर दिए हैं, तो इसको मैं टेलीग्राम में शेयर कर दूँगा, देख लेना। ये दूसरा पेपर है तुम लोगों का, ऑफिशियल पेपर है, और ये तुम लोगों का तीसरा पेपर है, ठीक है। अब इसमें एनालिसिस जिन बच्चों ने किया है, नहीं किया तो मेरी बात सुन लो, आप लोग देखोगे आपका जो जितना भी सिलेबस है ना, ये पूरे पेपर का एनालिसिस करने का मैथ्स के सिलेबस के बाद तुमको समझ में आएगा तुम्हारे मैथ्स में तेईस से ज्यादा टॉपिक हैं, लेकिन जो तुम्हारे सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन है ना वो केवल चार आठ टॉपिकों से आ रहे हैं। मतलब केवल आठ टॉपिक अगर आप कर लो तो अगर आपके मैथ्स में पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं ना, तो बारह क्वेश्चन तो केवल इन आठ टॉपिकों से आएँगे। बाकी जो इन्होंने पूरा इतना दुनियादारी बता के रखी है ना इतने ज्यादा सिलेबस की, उससे बस तीन चार क्वेश्चन आ रहे हैं। तो भैया यही मेरे को इस चीज़ का तोड़ मिल जाता है, ठीक है, कि मैं उन टॉपिक्स को कर लेता हूं जिसमें ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं। अब वो टॉपिक्स क्या हैं उसके बारे में मैंने तुम लोगों को एनालिसिस करके बता दिया। ये रहे वो टॉपिक, ठीक है, मैथ्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। तुम लोगों को किसी भी हालत में भी कितना भी टाइम, कम टाइम बचा हुआ है, तुम लोगों को प्रॉब्लम ऑन एजेस खत्म कर लेना है। प्रॉब्लम ऑन एजेस क्या होता है कि मान लो ये आदमी बारह साल का था, उसकी माँ उससे तीन से चार गुना बड़ी है, तो ये आदमी जब बीस साल का हो जाएगा तो उसकी माँ की एज कितनी होगी, ठीक है। ऐसा एक मैथ्स का प्रॉब्लम आता है। नंबर्स और ट्रेन के ऊपर भी आता है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। परसेंटेज बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रॉफिट एंड लॉस जी जान से कर लो इस चीज को, compound interest, ratio proportion, simple interest, time and work and speed and distance. Time and work होता है ना, जैसे कि एक आदमी ये काम दो दिन में करते हैं तो ये काम को एक घंटे, एक दो एक दिन में कराने के लिए कितने और आदमी लगेंगे, ये वाले क्वेश्चन होते हैं। क्लॉक होता है, कैलेंडर में ना एक फॉर्मूला बस होता है, फॉर्मूला याद कर लो, कैलेंडर क्वेश्चन आराम से निपट जाएंगे। और एवरेज, इन टॉपिकों में से मैथ्स के सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन आते हैं। तो अपन के जो पूरा तेईस प्लस टॉपिक दिए हैं ना, इनको गोली मार दो, भाड़ में जाने दो, तुम लोगों को जाने दो। इन टॉपिक के बारे में तुम इतना अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, इतना अच्छे से प्रैक्टिस कर लो कि अगर आर्यभट्ट भी क्वेश्चन बनाएगा ना तो इन टॉपिक से तुमसे क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। अगर आप ये चीज कर लेते हो, मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं, अगर आपके मैथ्स से पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं तो आपके ग्यारह क्वेश्चन तो मिनिमम इन्हीं टॉपिक से होने वाले हैं, ठीक है, इन्हीं टॉपिक से होने वाले हैं। इतने क्वेश्चन तुम लोग आराम से कर सकते हो, टॉपिक भी कम है। अब इसमें से मैं और इंपॉर्टेंट टॉपिक तुम लोगों को बता देता हूं। इसमें से तुम लोग कुछ टॉपिक तो बिल्कुल छोड़ना ही मत, उससे गारंटेड क्वेश्चन आएगा। Profit and loss guaranteed question आएगा, परसेंटेज हंड्रेड एंड टेन परसेंट question आएगा, compound interest, simple interest, ratio proportion, time and work, speed and distance और कैलेंडर, ठीक है। और बस ये टॉपिक तो तुम लोग करके ही करके जाना। हालाँकि मैंने सात आठ टॉपिक ही लिखे हैं, तो ट्राई करना सब में अच्छे से प्रैक्टिस कर लो।
अब देखो तुम लोग के लिए मैंने पूरा का पूरा काम आसान कर दिया है। तेईस टॉपिक है, तेईस टॉपिक को गोली मार दो, जितने मैंने टॉपिक बताए हैं उतने टॉपिक ही करो, लेकिन ना उसमें तुमको जी भर प्रैक्टिस करनी है, जी भर प्रैक्टिस करनी है। मतलब परसेंटेज से कितना भी टफ क्वेश्चन आ जाए तुमसे वो बनना चाहिए। पूरा टॉपिक करने को नहीं बोल रहा हूं, लेकिन परसेंटेज से कैसा भी कितना भी टफ किसी भी लेवल का क्वेश्चन आ जाए तुमसे वो क्वेश्चन बनना चाहिए। इतनी तगड़ी प्रैक्टिस करके जानी है परसेंटेज में, प्रॉफिट एंड लॉस में, रेशियो प्रोपोर्शन में, एवरेज में, तब जाके बात बनेगी, ठीक है। और देखो तुम लोग जब एक काम करोगे, जब जैसे मैंने कहा ना प्री प्लान माइंडसेट, तो तुम लोग मैथ्स को ना हवा बना के मत जाओ, पहले ही प्लान होकर जाओ कि भैया दस क्वेश्चन आएंगे, ब-, बारह क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन तो मुझसे हो जाने वाले हैं। उससे पहले तुम लोग पेपर अपना आराम से करो, रीजनिंग को बढ़िया से करो, लैंग्वेज को अच्छे से करो, जीके जीएस को अच्छे से करो। लास्ट में जो तुम्हारे पास टाइम बचेगा तुम लोग आराम से देखोगे तुम्हारे दस क्वेश्चन इस चीज से आराम से सॉल्व हो जाएंगे। पर वो तभी सॉल्व होंगे जब तुम लोग इसको एकदम हलवा जैसे नहीं अच्छे से प्रैक्टिस करके जाओगे, ठीक है। अच्छे से प्रैक्टिस करके गए तो भैया एकदम पेपर है तो तोड़ फोड़ के आ जाओगे, है ना। दो चीजों की मिस्टेक करते हैं लोग, जैसे एक मेरा दोस्त भी था, वो पेपर स्टार्ट होने से पहले इतना घबरा रहा था कि भाई मैथ्स आएगी, मैथ्स आएगी, मैथ्स आएगी, मैथ्स आई भी, थोड़ा हद से ज्यादा मैथ्स आ गई, लेकिन मैं एकदम ठीक था कि भाई चल आएगी तो ऐसा नहीं पूरा साठ के साठ क्वेश्चन मैथ्स के ही आ जाएंगे ना। अब वो स्टार्टिंग में मैथ्स करने लगा, अब मैथ्स से इतना ही डरा, इतना ही डरा कि मैथ्स ले ही डूबा उसको। थोड़ा ज्यादा क्वेश्चन आ गए, लेकिन क्या दिक्कत है भाई, मैंने प्रिपेयर करके गया हूं, मैं मैंने पहले मैथ्स में नहीं, जो, अगर मेरे को पता है मेरा जैसे कि ना मेरा राइट हैंड स्ट्रॉन्ग है तो मैं लेफ्ट हैंड से क्यों लड़ूंगा, पहले राइट हैंड से मुक्का मार मार के उसको कमजोर कर दूंगा, फिर लेफ्ट हैंड से एक चमाटा मार के काम खत्म कर देंगे। ऐसा वाला सिस्टम फॉलो करो, ठीक है। तो ये अपन की मैथ्स की स्ट्रेटजी। मैं ज्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाऊंगा, एकदम शॉर्ट भाषा में मैंने चीजें बता दी हैं, ठीक है। और पेपर का लेवल क्या होता है वो तुम लोगों को पीवाईक्यू मैंने कुछ शेयर कर दूंगा टेलीग्राम में, उससे देख लेना, ठीक। तो मैथ्स में आप कोई प्रॉब्लम, होशियार वाले जिनकी मैथ्स बहुत अच्छी है, टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखना, मैथ्स के प्यार में पागल मत हो जाना। मैथ्स को अगर तुम्हारी बहुत अच्छी है तो स्टार्टिंग में कर लो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, तुम भी उसको बाद में ही करना भैया, बाद में फंसोगे तो दिक्कत होगा उस चीज में, ठीक। ये टॉपिक के बारे में इनको रट के पी जाना, कोई इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ना पता है हमारी मैथ्स स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं है, हमको ना स्कूल में ना एक होता है ट्यूशन सिस्टम, कभी टीचरों ने ढंग से पढ़ाया ही नहीं यार मैथ्स हमको ढंग से, इसलिए हमको मैथ्स इतना डर लगता है। बाकी मैथ्स इतनी डरने वाली है नहीं, आधे ज्यादा ना दिमाग तुम्हारे मतलब मेंटल लेवल का है, तुम लोग इतना डरे रहते हो इसलिए मैथ्स डरने वाली है। जैसे क्वेश्चन पढ़ो ये भी डरा रहा है। एक पूछा एक नंबर एक्स है जो कि लीस्ट नंबर है, जो कि आठ से भी डिवाइड होगा, बारह से भी डिवाइड होगा, तीस से भी डिवाइड होगा, छत्तीस से भी डिवाइड होगा, पैंतालीस से भी डिवाइड होगा। इसको पढ़ लेते हैं। Let x be the least number divisible by eight, twelve, thirty, thirty six, forty five and x is also a perfect square. कह रहा है कोई मुझे ऐसा नंबर बताओ जो आठ से, बारह से, तीस से, छत्तीस से, पैंतालीस से सबसे डिवाइड हो जाए और वो परफेक्ट स्क्वायर भी होना चाहिए। अब क्वेश्चन देख के लग रहा है अरे बाप रे आईआईटी का क्वेश्चन आ गया, अब क्या ही करें, है ना। कुछ भी नहीं बोल रहा है, इन सबका एलसीएम निकाल दो। एलसीएम आता है साठ, साठ का स्क्वायर करो कितना होता है, आंसर आएगा तुम्हारा थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है। तो ये रहा तुम्हारा आंसर, ठीक है। पर देखने में इतना हवा बना लोगे ना तो डर लगने लग जाएगा, इसलिए थोड़ा सा मैथ्स को अपने मतलब अपने से नीचे ही रखो मैथ्स, ठीक है, अपने ऊपर मत आने दो मैथ्स को, मैथ्स को एकदम कंट्रोल में रखो भैया, इतना बड़ी चीज नहीं है मैथ्स को, ठीक है। देखो कभी कभी क्वेश्चन देखने में इतना डर लगता है लेकिन क्वेश्चन बहुत ईजी होता है। सबका तुमको एलसीएम निकाल देना था, एलसीएम साठ आता है, बोल रहा था परफेक्ट स्क्वायर क्या है, तो परफेक्ट स्क्वायर कर लो, साठ का स्क्वायर करोगे छत्तीस सौ आंसर आता है, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ये रहा तुम्हारा आंसर, ठीक है। तो जब तुम लोग लास्ट में मैच करोगे तुम्हारा पेपर पहले ही बहुत अच्छा जा चुका होगा, तुम्हारा कॉन्फिडेंस एकदम साथ में आसमान में होगा, तब कोई क्वेश्चन तुमने जो नहीं भी पढ़ा होगा ना उसको तुम आराम से ऑप्शन के मेथड से कर सकते हो, ठीक। तो डरना नहीं है, जो चीज अपने से अपनी तैयारी मजबूत करके जाना है, बाकी डर किस बात का, बाकी लोग वैसे जो अगल बगल वाले होंगे वैसे ही पढ़ उठ के आते नहीं है, तो उनका वैसे ही बंटाधार हो जाएगा, ठीक है।
अब 28 फरवरी का जो मैंने मैथ्स का मायाजाल वाला वीडियो कहा था प्रॉमिस करने का, मैंने तुम लोगों को आज ये खत्म कर दिया है। अब मेरा 1 मार्च को अगला वीडियो आएगा तुम लोगों को रीजनिंग के ऊपर, ठीक है। रीजनिंग के ऊपर मैं तुम लोगों को बताऊंगा। उसके बाद तुम्हारा 2 मार्च को तुम लोगों को कॉम्प्रहेंशन जो इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर है ना उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा मैं। टाइम मैनेजमेंट के ऊपर तुम लोगों को 3 मार्च को वीडियो मिल जाएगा। मैं एक और वीडियो बनाने की सोच रहा था, अगर आप लोग कहोगे तो बनाएंगे। एक जैसे पेपर को अटेम्प्ट करने में आप लोग सोच रहे हो कि क्वेश्चन नंबर 1 से करेंगे, नहीं, कभी भी क्वेश्चन नंबर 1 से पेपर नहीं किया जाता। तो क्वेश्चन नंबर 1 से नहीं पेपर करना, कहाँ से पेपर स्टार्ट करना है इसके ऊपर अगर आप लोग कहोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा। अब लास्ट में ये एक मेरा टैगलाइन है, जय हिंद जय भारत, ठीक है। तो जो बच्चे वीडियो अब तक लिख रहे हो ना, आप लोग ये टैगलाइन लिख देना कमेंट में, जय हिंद जय भारत, और आप लोग व्यूज देखना कितने होंगे और कितने बच्चों ने कमेंट्स में जय हिंद जय भारत लिखा होगा, ठीक है। ये टैगलाइन है, जो बच्चे ये जय हिंद जय भारत लिखेंगे ना, मैं समझ जाऊंगा उन्होंने वीडियो लास्ट तक देखा है। तो तुम लोग देखना कितने कम बच्चे यहाँ कमेंट में ये चीज़ लिखेंगे, तो तुमको ऑटोमेटिक कॉम्पिटिशन अपना समझ में आ जाएगा। तो इतना डरो नहीं, ठीक है। प्लस ये मेरी वीडियो की स्ट्रैटेजी कैसी लगी वो भी बताना। लास्ट में मैं एक और चीज़ कह देता हूँ यार, मैं कोई मैथ्स का ऐसा बहुत बड़ा स्ट्रैटेजिस्ट या ज्ञानी नहीं हूँ, लेकिन मैं तुक्का लगाने से ज़्यादा अच्छी चीज़ बता रहा हूँ, है ना। तुक्का लगाने से तो बेटर है ना कोई प्रैक्टिकल स्ट्रैटेजी अपना ले, तो इसको फॉलो करो। अगर सही लगती है तो, नहीं लगती तो आप लोग जिस प्लान में अपना खुद तुमने बना कर रखा है उसको फॉलो करो, ठीक है। लास्ट में मुझे बताना है स्ट्रैटेजी कैसी लगी, तभी मैं तुम लोगों के ऊपर रीजनिंग के ऊपर तभी मैं वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मैं ऐसा कोई मैथ्स वाला वो नहीं हूँ, तो किसी और अच्छे व्यक्ति को बोलूंगा जो आपको अच्छे समझा सके, ठीक है। तो ये स्ट्रैटेजी कैसी लगी, पॉसिबल लग रही है ना, ये चीज़ हो सकती है ना, वो चीज़ कमेंट करके बताओ। एंड लास्ट में वाले वीडियो में भी आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, मैंने सिर्फ 250 लाइक कहे थे, आप लोगों ने उसमें 700 प्लस लाइक कर दी हैं। अभी भी तुम लोगों से बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं मांग रहा हूँ, 500 प्लस लाइक कर देना। और ये वीडियो स्ट्रैटेजी कैसी लगी जरूर बताना, ठीक है। अपन 1 मार्च को मिलते हैं, 1 मार्च को तुम लोगों को मैं रीजनिंग की स्ट्रैटेजी के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो, अपने आप पे विश्वास कर रखते रहो और आराम से हो जाएगा यार, इतना दिक्कत दिक्कत नहीं लेना है, ठीक है। चलो।